आज की कहानी का शीर्षक है धोबी का गधा Deputy Collector. एक गांव में एक धोबी रहता था। उसके पास एक गधा था। धोबी राजा के यहाँ काम करता था और अच्छा पैसा कमा लेता था। धोबी अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश था। एक दिन धोबी जब रास्ते से जा रहा था तो वो एक स्कूल के बगल से निकला। उसने अंदर से एक मास्टर की आवाज़ सुनी। मास्टर क्लास के बच्चों से कह रहा था कि मैंने तो बड़े बड़े गधों को पढ़ा के आदमी बना दिया है, तुम क्या चीज़ हो। ये बात सुन के धोबी ने एक मिनट के लिए सोचा कि अगर मेरा गधा भी पढ़ के बड़ा आदमी बन जाए तो कितनी अच्छी बात होगी। ये बात धोबी ने धोबन से बोली और धोबन भी ये बात सुन के बहुत खुश हुई। फिर क्या था, धोबी और धोबन दोनों स्कूल की तरफ चल पड़े और उन्होंने गधे को स्कूल के बाहर एक पेड़ से बांध दिया। अंदर जाके वो उस मास्टर को ढूंढने लगे जो मास्टर गधों को भी आदमी बना देता है। थोड़ा ढूंढने के बाद उन्हें वो मास्टर मिल गया। मास्टर को देखते ही धोबी ने हाथ जोड़ के कहा, मास्टर जी, मास्टर जी, मेरा भी एक गधा है, अगर आप उसे भी पढ़ा लिखा के बड़ा आदमी बना देंगे तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँगा। मास्टर एकदम से हक्का बक्का रह गया कि ये कौन आदमी है जो गधे को आदमी बनाना चाहता है, कितना बेवकूफ इंसान है। लेकिन मास्टर तो पहले बोल चुका था कि वो गधों को भी आदमी बना देता है, इसलिए वो अपनी बात से मुकरा नहीं और उन्हें बोला, ठीक है ठीक है, आप अपने गधे को यहाँ छोड़ जाओ, मैं इसे आदमी बना दूंगा। धोबी धोबन ये सुन के बहुत खुश हुए और दोनों मास्टर को हाथ जोड़ के नमन करते हुए वहां से वापस चले गए। इस तरीके से थोड़े समय बाद आके वो मास्टर से पूछते, मास्टर जी, मास्टर जी, क्या हमारा गधा पढ़ लिख के आदमी बन गया? और मास्टर उन्हें जवाब देते कि नहीं, अभी वो पढ़ रहा है, उसे पढ़ने दो, बार बार आके उसे तंग मत किया करो। धोबी धोबन मास्टर की ये बात सुन के खुशी खुशी घर लौट जाया करते। इस तरीके से बहुत समय बीत गया। लगभग चार पांच साल बाद धोबी फिर से स्कूल गया। उसने मास्टर से कहा, मास्टर जी, अब तो मेरा गधा अच्छे से पढ़ लिख गया होगा।
मास्टर ने फिर सोचा कि ये बेवकूफ़ इंसान बार बार पता नहीं क्यों आता है। उसने कुछ रुक के कहा, हाँ हाँ, तुम्हारा गधा बहुत पढ़ लिख गया है, पढ़ लिख के वो राजनगर में Deputy Collector लग गया है। ये सुन के धोबी बहुत खुश हुआ और वो खुशी खुशी घर गया और घर जाके उसने धोबन को बताया, भाग्यवान, हमारा गधा पढ़ लिख के राजनगर में Deputy Collector लग गया है, चलो चल के उससे मिलते हैं। धोबी की बात सुन के धोबन भी बहुत खुश हुई, पर वो धोबी को बोली, सुनिए, हमारा गधा अब आम गधा नहीं रहा है, वो बहुत बड़ा आदमी हो गया है, हम उसके यहाँ खाली हाथ नहीं जा सकते, हमें उसके लिए कुछ लेके जाना पड़ेगा, चलो उसके लिए नरम नरम घास लेके चलते हैं। ये बात धोबी मान गया और अगले दिन राजनगर निकलने से पहले वो जंगल गए और जंगल में जाके नरम नरम घास तोड़ी। नरम नरम घास तोड़ के उन्होंने एक पोटली बांधी और राजनगर के लिए निकल पड़े। बहुत देर चलने के बाद धोबी और धोबन दोनों राजनगर पहुंचे। वहां जाके उन्होंने Deputy Collector का ऑफिस ढूंढा और Deputy Collector के पास मिलने चले गए। बड़ी मशक्कत के बाद उन्हें Deputy Collector से मिलने की इजाज़त मिली और वो Deputy Collector के ऑफिस में गए। Deputy Collector ने उनसे पूछा, तुम लोगों के यहाँ आने का क्या प्रयोजन है? धोबी ने बिना कुछ बोले अपनी पोटली की घास Deputy Collector के टेबल पर रख दी। Deputy Collector बोला, ये क्या बदतमीजी है? धोबी ने उसे बताया कि सुबह सुबह जंगल से वो उसके लिए नरम घास तोड़ के लाए हैं ताकि वो घास खाए और खुश हो। ये सुन के Deputy Collector को बहुत गुस्सा आया, लेकिन फिर भी वो शांत रहा। पर धोबी बार बार उसे मजबूर कर रहा था कि वो टेबल पे पड़ी हुई घास को खाए, क्योंकि वो सुबह सुबह जंगल से जाके उसके लिए वो घास लाया है। आखिरकार गुस्से में आके Deputy Collector ने धोबी को एक लात मारी। धोबी जमीन पे गिर गया और बोला, हमने तुझे पढ़ाया लिखाया, कुर्सी पे बिठाया, लेकिन तेरी गधे वाली लात मारने की आदत अभी तक नहीं गई। और फिर धोबी वहां से वापस आ गया। इतनी सी थी ये कहानी। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हर बात जो कही जाए उसका अलग तरीके से भावार्थ हो सकता है। सो हमें हर बात के भावार्थ को समझना बहुत जरूरी होता है।